सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के अपने इस वीडियो में आप इसे पेपर डक बोलो, पेपर हैंड बोलो या फिर आप इसे पेपर बर्ड बोलो, कुछ भी आप इसे नाम दे सकते हो। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो होने वाला है एक पेपर बर्ड के ऊपर, यानी कि हम कागज़ से एक स्टेबल बर्ड यहाँ पर बनाने वाले हैं जो ठीक से खड़ी भी हो सकती है। ठीक है, तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही पड़े बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। प्रोसेस जो है बेल्ट बर्ड बनाने का वो आपको स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। हमने स्क्वायर साइज़ के पेपर को पहले फोल्ड किया, फिर उसके दोनों कॉर्नर्स को हमने मिडिल वाले पार्ट पे यहाँ पर फिर से जो है फोल्ड कर दिया है। ठीक है, प्रोसेस आपको याद रखना है किस तरीके से हमने बनाया है वो चीज़। जो ये प्रोसेस, जो ये क्राफ्ट के काफ़ी सारे वीडियोस हम आपको अभी जो है इन फ्यूचर हम लेकर के आएँगे आपके लिए। काफ़ी सारे जो है आ, मतलब आइडियाज़ हमारे पास हैं जो हम आपके लिए लेकर के आएँगे यहाँ पर। अगर आप जो है आपको सबसे पहले तो ये जो स्कूल में अगर आपको असाइनमेंट्स मिलते हैं उसमें भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। छोटे बच्चे जो होम साइंस वाले होते हैं वो भी इसे प्रिपेयर कर सकते हैं, या फिर अगर आप बड़े हो मतलब बीएड वगैरह कर रहे हो तो उसमें भी आपका जो जब जो है प्रदर्शनी लगती है, कला प्रदर्शनी, उसमें भी आप इसे बना करके ले जा सकते हो। और अगर आप एज अ टीचर कहीं पे वर्क कर रहे हो तो अगर वहाँ पे भी अगर आपको क्राफ्ट कभी दिखाना है या फिर अगर आप क्राफ्ट के टीचर हो तो उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा ये वीडियो। तो बेसिकली ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है।
तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि कलर करने के बाद ये कैसा दिख रहा है और काफ़ी सुंदर ही कड़े लग रहे हैं।
ये वीडियो क्या मतलब जितने भी वीडियोस हम लेकर के आ रहे हैं क्राफ्ट से रिलेटेड, वो काफ़ी ईजी क्राफ्ट भी हैं, काफ़ी अच्छे से आपके बन जाएँगे और काफ़ी सुंदर भी लगेंगे।
और तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे दोनों ही कड़ों को यहाँ पर रेड कलर में रेड कलर कर दिया दोनों ही कड़ों में।
तो इस, इस जो भी इसका प्रोसेस है ना वो आप देखते रहिए।
अब मेन बात आती है कि किस तरीके से आप इसे और भी अच्छा दिखा सकते हैं।
यहाँ पे मैं कंप्लीट प्रोसेस को नहीं बता रही हूँ।
तो यहाँ पे मेरे पास कुछ पर्ल्स पड़े हुए थे वाइट कलर के, आपको दिख रहा है मेरे पास ज़्यादा पर्ल्स नहीं थे इसलिए मैंने एक एक के गैप में इन्हें यूज़ किया है।
ये जो अभी मैंने कट किया है ये बेसिकली इसके पैर हम यहाँ पे बनाएँगे ताकि ये अच्छे से स्टेबल रहे, ठीक है, मतलब ठीक से खड़ा रह पाए ये।
अगर आपके पास आ, मतलब ठीक है, मतलब पर्ल्स हैं आपके पास तो आप बिल्कुल इन्हें मतलब हर पिस्ता सेल के बाद लगा सकते हैं, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इससे पहले जो मैंने यहाँ पे एक बना करके आपको दिखाया वो ग्रीन कलर के पेपर में है। ये जो हम बना रहे हैं अभी ऑरेंज कलर के पेपर में।
तो यहाँ पे मैंने एक एक जो है स्टेप को छोड़ करके यहाँ पर पिस्ता जो है इनको यूज़ किया है, पर्ल्स को यूज़ किया है वाइट कलर के।
कलरफुल पेपर जो है आपको कहीं भी मिल जाएंगे मार्केट में। तो यहाँ पे मैंने इन्हें जो इसके पैर मैंने बनाए थे हार्ट शेप में, वो मैंने बना ली है। अब जो है मैं ये कट कर रही हूँ इसकी आइज़ के लिए, ठीक है।
रेड के साथ वाइट का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरे दोनों ही दोनों जो कड़े हैं वो यहाँ पे बन के तैयार हो गए हैं और सच में ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं।
आइज़ के लिए आप सिंपल पेन पेन से भी बना सकते हैं, बट डेकोरेशन मैंने पहले ही बोला है आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से अच्छे तरीके से डेकोरेट करते हो।
आपको मैं एक बार दिखा देती हूँ यहाँ पे डेमो।
बेसिकली जो आ, क्या बोलते हैं जिससे कि मतलब इसका लेआउट हमने प्रिपेयर कर लिया है बर्ड का, ठीक है, जिस तरीके की बर्ड हमको चाहिए।
तो अगर आपको भी इस तरीके से वीडियोस पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते रहें। Thank you so much.
काफ़ी ईजी है, सिर्फ आपको दो चार बार पेपर को फोल्ड करना है। अब आपको डेकोरेट करना है या फिर आप कलरफुल स्केच पेन से भी यूज़ कर सकते हो, मतलब किसी भी तरीके से आप कलर कर सकते हो जैसा भी आपको पसंद है। तो यहाँ पे हम सिंपली इस तरह से गोल राउंड राउंड में मैं लगा रही हूँ, ठीक है। जलेबी जैसे टाइप के होते हैं ना, उसी टाइप से हम इन्हें जो है अलग अलग कलर से मैं उसे आगे से डेकोरेट कर दूँगी। अब जो है आता है हमारा आइज़ वाला पार्ट।
आइस को भी हम कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। इससे पहले जो ग्रीन वाला बर्ड मैंने प्रिपेयर किया है आपको दिख रहा होगा, उस पर मैंने वाइट का यूज़ नहीं किया, वाइट पेपर का। वहाँ पे मैंने सिंपल स्केच से ही वहाँ पर जो है इसे डेकोरेट कर दिया था। तो यहाँ पे मैंने इसकी आइज़ भी कंप्लीट कर दी है। अब थोड़ा इसकी जो चोंच है उसको भी थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर जो है बर्ड बन के तैयार हुआ है और ये काफ़ी ईजिली स्टेबल भी हो जाता है, आप देखिए यहाँ पर। तो I hope आपको ये अच्छा लगा।